हाई अवरिवन आप सभी का एक पार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है और आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं पिएसडी इंटरेंस एक्जामनेशन का कुश्चन पेपर यानि पिएसडी एडमिसन के लिए जो रिटेन टेस्ट लिया जाता है उसका क कॉश्चन पेपर हम लेके आए हैं और यहां पे दिख रहा होगा कॉमर्स सब्जेक्ट तो आप लोग अगर कामर्स से नहीं है तो आप लोग वीडियो छोड़के मज़ाईए क्योंकि यह सभी सब्जेक्स के लिए है क्यों क्योंकि आपके रिटेन टेस्ट में सब कर दिया जाता है को शन्द का एक रख दिया जाता है part A जिसमें 50 Special of Li poksu से यहां पर question बनता है तो दो एरिया से question पूछे जाते हैं तो जो commerce का हो गया तो वो part B में ठीक है इनसे question इनका question दिखेगा लेकि part A में सबके लिए question दिखेगा जो research methodologies से हैं और ये 50% question सभी को attempt करने ही होते हैं तो आप सभी को हम बता दें कि PhD का जो ये interest test हुआ था 2019 में ये टेस्ट हुआ था आपके इगनु में ठीक है इगनु इंद्रिया गांधी नेशनल ओपन उस्टी के ठीक है पिएजडी exam के लिए पिएजडी admission के लिए जो exam हुआ था उसमें ये question paper दिया गया था तो खोच के हम question paper इसलिए आप सभी के लिए लाए हैं ताकि अगर in future आप PhD में admission लेने वाले हो और रिटने टेस्ट आपका होने वाला हो तो एक अनुखा मिल जाए कि कैसा question पूछा जाता है difficulty level question का कैसे रहता है ETC सभी चीज़े आज के वीडियो में हम समिटने वाले हैं ठीक है तो आपको और चीज़े एक बता दें कि जो भी लोग ये वीडियो देख रहे हों उन सभी को हम बता दें कि ज्यादा तर syllabus जो रखा जाता है universities के द्वारा PhD admission के लिए जो रीटेन टेस्ट होता है अगर आप लोग UGC NET या CSIR NET का exam कभी दिये हों और अगर नहीं दिये हैं तो आप इनकी website official website पे जाके syllabus डाउनलोड कर लेजिए ठीक है पेपर वन पेपर टू का तो maximum आपको उता दें कि जो यहाँ पे syllabus रखा जाता है इंडिया में 90% universities हो गई या कहें 80% universities हो गई वो इन ही का syllabus फालो करती है ठीक है यानि कि वो कह देती है जो UGC NET का exam होता है CSIR NET क इसका exam होता है और जो syllabus होता है वह syllabus हम भी फालो करेंगे और उसी syllabus में जो चीजे रखेंगे हैं उसी के according हम question पेपर में question रखेंगे ठीक है तो यह भी इगनू भी कहा है कि जो भी हमारा syllabus होगा UGC NET का syllabus होगा और उसी के according हम question बनाएंगे तो आप लोग अगर preparation करना चाहते ह हैं PhD के test के लिए तो आप लोग सेवस वहां पे download करके आप लोग फालो करिएगा और अपने preparation में उनके topics को सौमिल करिएगा आपको यहां पे हम बता दें कि जो यहां पे PhD का question paper है वो हिंदी और English में दिया गया है और यहां पे total कहा गया है कि 100 marks का question paper है and 3 hour आपको दिया जा है और 100 question यहां पे आपको दिये गया है और हर एक question का एक number रखा गया है correct answer देने पे ठीक है one marks दिया गया है correct answer देने पे तो यहां पे देखिए तीन घंटे का समय है PhD एंफिल परिश परिष्छा 2019 वाडिज यानि Commerce तो सबसे पहले यहां पे देखेंगे तो यहां पे research question शुर देखने वाले हैं यह अपने में अनुमोल है ठीक है अगर जो भी options दिया गया है question का उन सभी के बारे में आप लुक पढ़ लें तो जो भी PhD का intense आगे होने वाले हैं मैं बता दू कि उसमें 25 question आपके फस जाएंगे 25 question आपके निश्चित तोर पे फस जाएंगे इन सभी option मे इसे ही ठीक है तो कहीं कुछ मत तयार करें इन option को देखिए और यह option में जो चीजें रखी गई है उनके बारे में पढ़िए अपने 25 questions सत्य हो जाएंगे आपके exam में यह हम कह रहे हैं अपने अनुमों से क्योंकि कहां से question बार बार बनाएंगे कहीं other question नहीं बना पाएंगे आप लोग research के type आपका उसके अनावा hypothesis उसके आपका research के जो आपके test आपके जो हैं ठीक है उसके आपके जितने भी समझ लेजिए कि sampling methods है उसके आपके जो भी research के steps है उन सभी को आप follow करिए ठीक है तो आप लोग 100% qualify कर लेंगे exam का paper कोई बहुत जाला hard नहीं आता है ओके देखा question paper में सबसे पहला question दिया गया है the type of research which allow the researcher to gain a better concept and provides direction in order to initiate a more structured research in term at age तो भाई यहाँ पर question जो था ठीक है उसका answer आप लोग check करिएगा क्या है कैसे है ETC ठीक है second question देखे लिखा गया है यहाँ पर the sampling technique under which population is divided into mutually exclusive groups and the researcher draw sample is card okay तो यहाँ पर certified है cluster है श्रोब अलोग कोटा है next question दिया गया है logic which includes drawing drawing culmination okay inference from a given list of certain factors आपका detective reasoning inductive reasoning objective reasoning and critical thinking okay third question देखे यहाँ पर है research studies which determine the frequency which with which with which something occurs or its casual causal association with something else is called formative research descriptive research diagnostic and experimental research fifth question दिया गया है the different conditions that prevail in a research research study under which experimental and control groups are put are called as okay first treatment investigation blueprint analysis next question दिया गया है the term gap है आपका is used in experimental research to reflect the restraint in experimental condition value alternative novelty and control देखे एक next question दिया गया है 7th number का the ones that have a strong contingent effect on the relationship between the independent and dependent variable first आपका dependent second dependent third moderating and fourth actor nears extra nears okay यह four options दिया गया है फिर वही question को यहाँ पर देखे वन टू सेवन हिंदी में दिया गया है तो जो हिंदी से हैं यहां पर देख सकते हैं कि कैसा question आ रहा है कैसा question पूछा जाता है और आप लोग ऐसा कभी धारणा बनाके मत बैठिएगा कि PhD का return test होता है बहुत hard होता है नहीं अगर आप लोग पढ़ेंगे जो भी सिल्वर स्वाई जो भी चीज़े हैं तो आपको basic चीज़े ही question में ज्यादा तर देखा जाया 30 to 35 question में basic चीज़े ही उसमें पूछी जाती है और 50 question में देखा जाया तो 15 to 20 question ही होता है जो थोड़ा सा hard level के या कहें थोड़ा सा general से थोड़ा सा उपर के question पूछ लिए जाते हैं लेकिन ज्यादा तर देखा जाया question नौर्मल ही पूछी आते है basic जानकारी उसके बारे अगर आपके पास है तो आप लोग correct answer लगा सकते हैं null hypothesis, alternative hypothesis, descriptive hypothesis and relational hypothesis okay which principle advocates the simultaneous or sequential use of qualitative and quantitative methods of investigation principle and triangulation of triangulation, principle of quality, principle of research design and principle of testing okay तो यहाँ पे 10th number का question है, a survey which is conducted on different sample group at different time interval is called cross-sectional study उसके लाँ आपका longitudinal study time series है, उसका short analysis है, तो यहाँ पे आप लोग question देख लिजेगा और आप question को पढ़ने वाले नहीं है time बहुत जादा लगसाएगा और आपका कोई बहुत जादे benefit ही होने वाला है, यहाँ पे question आप खुद पढ़के, खुद इसके बारे में जानकारी रखिएगा, ठीक है आप लोग वहाँ से डाउलोड करिए question paper इसका practice कर सकें, ओके अगर question difficult बनता है, तो difficult question आपके जो hypothesis testing का ठीक है, जो test होते हैं, उसी से question थोड़ा सा difficult बन जाता है, ठीक है, और testing का जो formula होता है, उसके according कुछ question पूछ दिये जाते हैं, और पूछा जाता है formula के according का, मतलब वहाँ पे क्या answer निकलेगा, वही थोड़ा सा problem होता है, नहीं तो उसके अलावा कोई बहुत जादा problem नहीं होता है, आपके research methodology में, ठीक है, तो जो लोग थोड़ा ardonate, यसे यूज होता है, उसके बारे में, और test कब use होता है, कि π्रक्रिया के दोरां उसको लगाए जा Sकता है, उसका इस्तेमाल किया जा सकता है, तो आपका आसान हो जाएगा, उसके बारे में अगर question बनता है, तो आप बड़े आराम से बता सकते हैं, ठीक है, जैसे यहाँ पर दिख रहे होंगे कि कुछ चीजें यहाँ पर थोड़ा सा दिया जारा हलके देखा जारा बेसिक चीजें लेकिन ऐसे ही हाड कभी कोश्चन इससे बन लाना दिया जाता है चलिए तो यहाँ पर अब को रिलेशन से संबंधे जो चीजें 40 नमर पर था वो टो अब चलिए चलते हैं निक्ट आपके पाट पर और देखेंगे कामर्स वाले बच्चे कि कैसा कुछे बना है तो कामेर्सवाले बच्चे यहाँ पर देख लेजिए 40 52 53 यहाँ पर कुछ यहां पर कुछें को आस आपका ही है देखिए कहा गया which of the following is not a metric to use for measuring the length of of the cash cycle okay AC test days accounts receivable days account payable days and inventory days भाय या banking से जुड़े हुई चीजें हैं जो बच्चे commerce से हैं master हैं उनके लिए यह सब चीजें basic होंगी आसान होंगी वो लोग इसका अंसर दूढ़िएगा practice करिएगा योगि Central government से जुड़े वी उनिवर्श्टी का question paper है एक उनुका question करके question को देख सकते हैं 61, 62, 63, 64, 65, 6, 68, 69, 70, तो बच्चो आज की वीडियो में कितना ही? इससे जुड़ा हो कोई भी आपको information लेना हो, पूछ सकते हैं और जब तक next video नहीं लाते हैं, next update नहीं आप सभी के लिए लाते हैं तब तक ले thanks for watching educational channel और आपका दिन बहुत बहुत सूभ हो and thanks for watching educational channel our we झाल झाल